हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं प्लैंडर्स ओफ दी एप के रीबूट वर्जन के बारे में जिसकी कन्फोर्मिशन तो अभी पूरी तरीके से नहीं की गई है बट एक रूमर निकल कर आई है कि डीजनी स्टूडियो की तरफ से प्लैंडर्स ओफ दी एप के वर्जन में आई मिन यूनिवर्स में बट एक रिमाइंडर आगे बढ़ने से पहले कि मेरे इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्योंकि इस टाइप की वीडियो को बनाने के लिए बहुत जादा मेहनत लगती है और बहुत जादा रिसर्च भी कर जा चुका है और एंडी स्कारिस का वर्जन इस यूनिवर्स का तीसरा रिबूट वर्जन था और अब अगर देखा जाए तो डिजनी की तरफ से इस यूनिवर्स को चौती बार रिबूट किया जाएगा तो अगर आपको पहले के वर्जन के रिबूट से याद नहीं है त जहाँ पर इंसानों के पास जादा दिमाग नहीं और इंसान एपस की इस दुनिया में वसुन सभी के सभी एपस के स्लेव्स है और देखते ही देखते इस फिल्म की यूनिवर्स में टोटल पांच पार्ट बनाए गए थे और पांचों ही पार्ट 68 से लेकर 73 तक चले थे जिन जिसके बाद इस वर्जिन को शांत करकर इस यूनिवर्स को रीबूट करने की जिम्मेदारी टिम बूटन को दे दी गई जिन्होंने साल 2001 में प्लाइनेटस अफ दी एव फिल्म का रीबूट वर्जिन बनाया जिस फिल्म में हमें मार्क विल्बग नजर आये थे इसके अल यानि वहां के लोगों को ये बताकर कि एपस दुनिया पर राज नहीं करते थे वलकि यूमन करते थे फिर मार्क वल्बग का क्यारे करकर अपनी दुनिया में वापस आने की करता है जिसमें वह फेल होता है और अगेन वह एक अलगी अल्टरनेट टाइम लैन में फच जाता का और यहां से लोगों को एक अच्छी प्लैनेट्स ऑफ दी एप की सीरीज देखने मिली जिसमें हमें एंडी सर्किस के वर्जिन का सीजर बहुत बहुत जादा पसंद आया और फिर क्या था इसके यूनिवर्स में 2014 में बनाए गया इसका सेकेंड पार्ट जो की था डाउन बड़ी disappointment थी बट फिर भी फिल्म अच्छी बनाए गई थी और जिस तरीकी से फिल्म का end किया गया था उसे देखकर तो मैं यही कहूंगा कि अगर प्लैनेट्स ऑफ दी एप की सीरीज को डिजनी की दर्व से reboot किया जा रहा है एक अच्छी सोच को रखकर तो वह बिल्कुल ठीक होगा क्योंकि अगें प्लैनेट ऑफ दी एप की सीरीज में अगर देखने लाइक कोई character है तो वह character Caesar का ही था जिसे इस फिल्म के third or final part में मार दिया गया और अब future में हमें वही Caesar के बच्चे दिखाये जाएगे जिसकी continuation आगे हमें सीधे सीधे पुराने वाले version प्लैने स्टूडियो को भी पता है कि planets of the ape के अभी के universe को fans कितना ज्यादा पसंद करते हैं इसलिए हो सकता है कि इस universe को reboot नहीं बलके अलगी तरीके से बनाया जाए ताकि लोग planets of the ape के इस universe को लेकर ज्यादा शिकायत ना करें क्योंकि देखा जाए तो कमाई के मामले में इस series को second part की success के बाद और अच्छी कमाई करनी चाहिए थी जो इस series के third part में नहीं की थी और शायद इसी के चलते film के third part का budget भी कम रखा गया था वेल तो अब आपकी क्याराए है इस reboot version को लेकर जो डिजनी की तरफ से किया जा रहा है rumor के according उसमें जरा सा भी दम है या नहीं उस बारे में मुझे कमेंट करकर जरूर बताइएगा और अगर आपको मेरे ये detail वीडियो पसंद आई है जरा सी भी तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल में मत भूलिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए हो लगया तो बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजेगा ताकि मैं चैनल पर जब भी को नए वीडियो अप्लोड करूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेवल तो मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तिल देन बाई झाल